आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। फिर से al-Qaeda की बात करेंगे। हमने ओसामा बिन लादेन की बात की है, आप जरूर लेक्चर देखिएगा, लाखों लाखों लोग उसे देख चुके हैं। 9/11 की बात की है, बहुत सारे मेरे लेक्चर्स हैं टेररिज्म पे। आज हम बात करेंगे मोहम्मद अल मासरी। कौन है ये, al-Qaeda में इसका रोल क्या था? क्योंकि दोस्तों रिपोर्ट्स ये आ रही हैं इसको मार दिया गया है, al-Qaeda की लीडरशिप लेने वाला था ये, लेकिन अब खत्म कर दिया गया है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये कोट किया, ये रिपोर्ट किया है। तो क्या न्यूज है हम इस लेक्चर में जानेंगे। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया और रात 8 से 10 बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। तो सबसे पहले तो न्यूज क्या है हम देखते हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह रिपोर्ट किया कि al-Qaeda का जो नंबर 2 है abu mohammed al masri, इसको इजरायली ऑपरेटिव्स ने Tehran में मार दिया। ईरान की कैपिटल है Tehran. ईरान ने बोला ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। अब आप सोचेंगे यार ईरान तो शिया देश है और al-Qaeda तो सुन्नी ऑर्गेनाइजेशन है, ऐसा कैसे हो गया, यह अचंभा कैसे हो गया? ईरान में जाके al-Qaeda ऑपरेट कर रहा है। अमेरिका बाबू भैया अमेरिका, ईरान और अमेरिका, अभी जब से ईरान, अ, सॉरी अमेरिका जो है वो न्यूक्लियर डील से पीछे हटा है, तब से और मूड खराब है ईरान का, सैंक्शंस लगा दिए हैं और ज्यादा। फिर उसके बाद इनके जो लीडर थे ईरान के, जो ईरानियन गार्ड्स थे, जो कॉप्स होते हैं, उनके लीडर रेवोल्यूशन, ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड, आपको पता है ना ईरान में क्रांति आ गई थी 1979 में, ये मैंने कई बार कवर भी किया है, ईरान में क्रांति आ गई थी। तब से khamenei जो है उन्होंने ईरान का पूरा शासन अपने हाथ में ले लिया था और एक तरीके से एक्सट्रीमिज्म ईरान में आ गया था 1979 में। और जब यह क्रांति आई तो khamenei साहब ने तो बोल दिया था कि जहां जहां डिक्टेटरशिप है वहां वहां ले आओ क्रांति। बगल में अफगानिस्तान था, वहां पे भी क्रांति, क्रांति मतलब वहां पे भी तख्ता पलट हो गया। तो बड़ी दिक्कत है, 1979 बहुत ही अनस्टेबल ईयर था। तो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स तब से एक्टिव है और उसके जो लीडर थे कासिम सुलेमानी, अमेरिका ने उनको उड़ा दिया था बम से, और अब मोहम्मद अल मासरी को मार दिया है। लेकिन यहां पे इजरायली ऑपरेटिव्स ने मारा है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह कोट किया है कि एनोनिमस इंटेलिजेंस ऑफिशियल ने यह बोला है कि Tehran में यह प्रोटेक्टिव कस्टडी में था of the Islamic Revolutionary Guards को, भले ही यह कैप्टिविटी में था लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान, अफगानिस्तान, सीरिया, ये सारे शहर जा सकता, सारे कंट्री जा सकता था। तो सिर्फ कैप्टिव कहने के लिए था। वैसे अबू मोहम्मद अल मासरी को अब्दुल्ला अहमद अब्दुल्ला के नाम से भी जाना जाता है। इजिप्शियन है ये, इजिप्ट से आता है और one of the founding member है al-Qaeda. अभी al-Qaeda की हम बात करेंगे। आपको बता दूं कि इस समय जो लीडर aiman al sawahiri और इसके बाद सेकेंड इन नंबर था ये अबू अहमद, लेकिन अब इसका खेल खत्म। हालांकि ये ईरान अभी डिनाई कर रहा है, पुख्ता सबूत नहीं है हमारे पास, जब तक कोई प्रूफ नहीं आएगा तब तक हम, ये तो रिपोर्ट्स आनी है, लेकिन आमतौर पे ऐसी रिपोर्ट जब आती है वो सच ही होती है। टेलीग्राम पे मैं आ गया हूं, अभी ग्यारह हजार सब्सक्राइबर हैं, तो आप यही वाला, ये मेरा ऑफिशियल चैनल है, आप यही ज्वाइन करिएगा। तो मोहम्मद al-masri, abu mohammed al-masri है कौन? इजिप्ट से आता है ये। अब एफबीआई एजेंट ने एक जर्नल पब्लिश किया था, combat terror centre at West Point. ये अबू मोहम्मद की जिहादिस्ट जर्नी को इसने बताया था। देखिए, अगर al-Qaeda की बात करें, ये ओसामा बिन लादेन के साथ था। थोड़ा सा हिस्ट्री जान लीजिए। बीस साल की उम्र में ही ये मुजाहिदीन जिहादी हो गया था, सोवियत के खिलाफ लड़ा था और जहां जहां ओसामा लादेन गया वहां वहां ये भी गया। ओसामा बिन लादेन की बात करें, al-Qaeda की बात करें, सऊदी अरब की बहुत ही अमीर परिवार से आता है ओसामा बिन लादेन। अरबपति है इनका परिवार, कंस्ट्रक्शन बिजनेस में है। ओसामा बिन लादेन की पढ़ाई के ऊपर हमेशा कयास लगाए जाते हैं कि इसने इकोनॉमिक्स पढ़ी, पबैड पढ़ा कि सिविल इंजीनियरिंग पढ़ी, लेकिन ज्यादातर एक्सपर्ट्स का यह मानना है क्योंकि पिताजी इनके कंस्ट्रक्शन में थे, इनके पिताजी की दस बीवियां थी, दसवीं बीवी हमीदा से ओसामा बिन लादेन पैदा हुआ है। तो हुआ क्या कि ज्यादातर का यही मानना है कि सिविल इंजीनियर था, क्योंकि परिवार का कंस्ट्रक्शन बिजनेस, अब कंस्ट्रक्शन बिजनेस में सिविल इंजीनियरिंग काम आएगी, ये परिवार का, ये एक्सपर्ट्स का मानना है। तो अब क्या हुआ, ओसामा बिन लादेन, देखिए 1979 में मैंने अभी बताया ईरान में रेवोल्यूशन आ गया, बगल में अफगानिस्तान में कम्युनिस्ट सरकार आ गई, अब कम्युनिज्म अफगानिस्तान में आ गया। तो हुआ क्या, अफगानिस्तान को फुल ऑन सपोर्ट था सोवियत का, जहां कम्युनिज्म होगा वहां सोवियत सपोर्ट करेगा। सोवियत ने सपोर्ट किया। गलती यह हो गई कि 1979 में सोवियत घुस गया और शुरू हो गया सोवियत अफगान वॉर। अफगान की जो कम्युनिस्ट पार्टी और सोवियत साथ में आ गए। बाकी देखिए कम्युनिज्म जो है वो चेंज लाता है और अफगानिस्तान में भी उसने चेंज लाया, बहुत कुछ करने की कोशिश की, मॉडर्नाइज करने की कोशिश की, औरतों को ज्यादा राइट्स देने की कोशिश की। लेकिन दोस्तों अफगानिस्तान, ईरान, इराक, ये ऐसे देश है ना, सभ्यता यहां पे हजार हजार हजारों हजार साल पुरानी, भारत में भी यही है, लेकिन भारत में थोड़ा सा लिबरल साइड है, लेकिन अफगानिस्तान, इराक में ऐसा नहीं है। वहां पे अगर इनकी हजारों साल से इनकी एक सभ्यता है, परंपरा, आप अगर उसको चैलेंज करेंगे तो ये आपके खिलाफ लड़ेंगे। तो जब ये चेंजेस लाए तो यहां के लोगों ने बोला हम ये सब सहेंगे नहीं। तो बहुत सारे लड़ाके जो हैं जिनको मुजाहिदीन बोला गया, वो इनके खिलाफ खड़े हो गए। किनके खिलाफ? सोवियत के खिलाफ और जो अफगानिस्तान में सरकार थी। तो बहुत छोटे छोटे ग्रुप बन गए, उसी में बना al-Qaeda. al-Qaeda शुरू में एक आतंकी ग्रुप नहीं था, अल मतलब द, तो al-Qaeda शुरू में एक आतंकी ग्रुप नहीं था, 1988 में बनाया था। Osama bin Laden one of the founding member, और यह भी एक फाउंडिंग मेंबर था, अबू ये मोहम्मद अल मासरी। जहां ओसामा बिन लादेन जाता ये इसके साथ जाता। तो पहले ओसामा बिन लादेन अफगानिस्तान में लड़के इसने लड़ाई की। सऊदी अरब में क्या हो गया था? सऊदी अरब में इसके परिवार का बिजनेस, सऊदी अरब और अमेरिका बहुत पक्के दोस्त, और अमेरिका यहां पे मुजाहिदीन को सपोर्ट कर रहा है। तो एक तरीके से al-Qaeda को अमेरिका नहीं खड़ा किया, या आतंकी संगठनों को अमेरिका नहीं खड़ा किया। ओसामा बिन लादेन को भर भर के पैसा आता था, अमेरिका डायरेक्टली पैसा नहीं देता था। पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान के थ्रू ये पैसा या आतंकी संगठन को जाता था। तो ऐसा कुछ हो रहा था यहां पे। तो टेररिज्म एक तरीके से अमेरिका की ही देन है। अमेरिका ने जिन जिन लोगों को, सद्दाम हुसैन को अमेरिका ने खड़ा किया, जिन जिन लोगों को अमेरिका ने खड़ा किया, उन्हीं के ही बाद में सिरदर्द बन गया। वही है ना, what you sow you reap, जैसा बोगे वैसा ही पाओगे। अमेरिका के लिए बिल्कुल सच बैठता है। तो जितनी भी आप अनस्टेबिलिटी अनस्टेबिलिटी देख रहे हैं, पर्दे के पीछे या तो रशिया है या फिर अमेरिका है, यही सच्चाई है दुनिया की। तो उसके बाद क्या हुआ, अफगानिस्तान, देखिए सऊदी ने इधर निकाल दिया इसको, ओसामा बिन लादेन को एक्सपेल कर दिया, क्योंकि सऊदी में जो किंग फहद थे वो क्या कह रहे थे, वो ये बोल रहे थे देखिए अमेरिका और सऊदी एकदम साथ में, एकदम ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे। अब इधर ओसामा बिन लादेन अमेरिका से बहुत चिढ़ता था, क्योंकि अमेरिका के खिलाफ लड़ रहा था ना Osama bin Laden. Soviet Afghan war में ओसामा बिन लादेन मुजाहिदीन की तरफ था। तो यहां पे सऊदी अरब से यह बोल रहा था कि तुम अमेरिका का साथ क्यों दे रहे हो यार, दिमाग दिमाग खराब हो गया तुम्हारा, क्यों अमेरिका तुम कब्जा कर लेगा, ये क्या कर रहा है, हमारे कल्चर को खराब कर रहा है, समझ तुमको दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन सऊदी अरब ने बोला हम कुछ नहीं सुन रहे तुम्हारी, अभी रुको बताते हैं, एक्सपेल कर दिया ओसामा बिन लादेन को, सऊदी अरब से निकाल दिया। सऊदी अरब अगर आता ओसामा बिन लादेन उसको गिरफ्तार कर लिया जाता। और उसके बाद 1989 में सोवियत अफगान वॉर खत्म हुआ। फिर ओसामा बिन लादेन कहां चला गया? अफगानिस्तान। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मोहम्मद अल मासरी जहां अफगान, जहां ओसामा बिन लादेन गया वहीं ये भी गया। फिर सॉरी अफगानिस्तान के सूडान चला गया, सूडान में भी मोहम्मद अल मासरी गया। सूडान में अब ये इधर ओसामा बिन लादेन ने कंस्ट्रक्शन बिजनेस शुरू किया, लेकिन वहां पे भी इसको कुछ मिली नहीं, कोई ज्यादा सफलता नहीं मिली। और तब तक 1988 में al-Qaeda की स्थापना हो गई थी। अब Osama bin Laden Mohammed al Masri, Mohammed al Masri क्या करता था, ये लड़ाकों को लेके आता था, ये आइडेंटिफाई करता था कि कौन बेहतरीन लड़ाका है और कौन इस जंग में हमारे लिए जान दे सकता है और जान ले सकता है। तो जिहादियों को ये लेके आता था। इनफैक्ट जो चार्टर मेंबर्स थे al qaeda के, उनमें से एक था, सबसे important seventh in the list था, सातवां सबसे इंपॉर्टेंट मेंबर। 170 मेंबर्स को चुना गया था al qaeda में, जो बहुत इंपॉर्टेंट थे ऑर्गेनाइजेशन के लिए, उसमें थे Mohammed al Masri was in seventh rank. तो जैसा कि मैंने बताया, सूडान गया, सूडान में कंस्ट्रक्शन बिजनेस स्टार्ट किया, लेकिन सूडान जब गया, अफ्रीका में ना सूडान, सूडान जब गया तो वहां पे इसने छोटी मोटी बॉम्बिंग्स करनी शुरू कर दी, जिसमें मोहम्मद अल मासरी ने फुल ऑन साथ दिया। अब 1996 में ये दोबारा अफगानिस्तान, क्योंकि अफगानिस्तान में क्या हुआ था भाई, 1990, 1989 में सोवियत अफगान वॉर खत्म, 1991 से लेकर 96 तक अफगानिस्तान में सिविल वॉर चला, और जिसमें कौन जीता? तालिबान। तो 1996 से लेकर 2001 तालिबान जीता, अफगानिस्तान में तालिबान का राज हो गया। बहुत ही बेहतरीन तरीके से दोस्तों, मैंने मेरे ख्याल में अफगानिस्तान को मैंने बहुत एक्सटेंसिवली कवर किया है, बहुत सारे लेक्चर्स हैं, एक तो मैंने पूरी सीरीज बनाई है 4 लेक्चर की, वो अवेलेबल है, आप देख लीजिएगा। तो 1996 से लेकर 2001 तक जब तालिबान का अफगानिस्तान में राज हुआ, तो दुनिया भर में जो भी आतंकी ग्रुप थे वो आपको तालिबान में मिल जाएंगे। और यहां से ही अफगानिस्तान में उसामा बिन लादेन फिर अफगानिस्तान में आया चार्टर्ड प्लेन से, क्योंकि सूडान से भी इसको देश निकाला कर दिया। जो लेबर उसामा बिन लादेन के लिए काम करते थे, सूडान में एक कंस्ट्रक्शन कंपनी खोली, और मोहम्मद अल मासरी लोगों को पकड़ के लेके आता था, उन्हीं को ये एज एन आतंकी ले आया, आतंकवादी उन्हीं को ही बना दिया इसने अफगानिस्तान में लाके। तो 1996 में al qaeda का रिफॉर्मेशन होता है, और उसके बाद इसने ऐसा आतंक फैलाया कि क्या बताएं। हम ये देखते हैं कि बॉम्बिंग्स की इसने, जहां अमेरिका था वहां बॉम्बिंग्स की, केनिया, तंजानिया की एम्बेसीज में बॉम्बिंग्स हुई। लेकिन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट जो हुआ वो था 9/11। 2000 आते आते मोहम्मद अल मासरी को 9 मेंबर्स की जो कमेटी थी उसमें जगह मिल गई, जो al qaeda की शुरा काउंसिल थी ना, जो सबसे इंपॉर्टेंट ये ऑर्गेनाइजेशन की गवर्निंग बॉडी है, इसमें इसको पोजीशन मिली और बहुत ही इंपॉर्टेंट मेंबर था ये। और इसको बेसिकली जो 9/11 की प्लानिंग हुई पूरी की पूरी, उसका जिम्मा इसको दिया गया कि जाके तुम लेके आओ कौन कौन बॉम्ब ब्लास्ट कर सकता है, कौन बढ़िया जिहादी है। तो ये रिक्रूटमेंट भी इसने किया, ऐसा था। 9/11 अटैक्स हुए अमेरिका में। 9/11 अटैक्स में मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर अवेलेबल है, किस तरीके से लड़ाकों को चुना गया। 19 लड़ाके थे, इनको 4 ग्रुप में बांटा गया। पहले अमेरिका भेजा, अमेरिका में ये सब समझे कि कैसे प्लेन जाता है, क्या उस समय इतनी सिक्योरिटी नहीं होती थी, तो अमेरिका गए ये। उसके बाद 4 प्लेनों पे पांच, चार ग्रुप थे, 5 5 5 और 4 का, 19 थे ना, 5 5 5 15 हो गए और एक 4, 4 जगह इनको बम मतलब प्लेन जो है वो गिराना था।
दो जगह ये कामयाब हुए, ट्विन टावर पे, वॉशिंग ये पेंटागन पे भी गिराने जा रहे थे लेकिन बगल में गिरा, और चौथी जगह ये कामयाब नहीं हो पाए क्योंकि वहां पे जो यात्री थे उस प्लेन में बड़ी बहादुरी दिखा दी और इनको नाकामयाब किया, लेकिन ट्विन टावर पूरा लेके घुस गए। तो इसमें मोहम्मद अल मासरी का बहुत बड़ा रोल था, समझ गए। अब ईरान और al qaeda, जैसा कि अब उसके बाद फिर आपको पता ही कि ये अब अमेरिका जो है उसने वॉर ऑन टेरर छेड़ दिया 2011 में। फिर अमेरिका ने अफगानिस्तान को इन्वेड कर दिया ओसामा बिन लादेन को पकड़ने के लिए, और अल्टीमेटली वहां तो नहीं मिला, लेकिन 2011 में ओसामा बिन लादेन पाकिस्तान में मिला। मई 2011 में ओसामा बिन लादेन मारा गया। फिर अभी जवाहरी लीडर, और अभी ये जो था मोहम्मद अल मासरी, अब लादेन के साथ साथ था, लेकिन ये सेकंड अगला लीडर यही बनने वाला था, अब इसको मार दिया गया है ऐसा बोला जा रहा है। तो ईरान जो है वो Sunni extremist terror group al Qaeda का सेफ हेवन बना। अब ये बड़ी अजीब बात है कि ईरान शिया है और al qaeda सुन्नी ग्रुप है, लेकिन उसके बावजूद ईरान ने पनाह दी अल, ये इसको मोहम्मद अल मासरी को। क्यों? अमेरिका के लिए। अमेरिका से कट्टर दुश्मनी है ना, अभी मैंने आपको बताया ये है। ईरान में क्या कर रहा था, देखिए ज्यादातर al qaeda के फाइटर जो थे वो पाकिस्तान भाग गए, ठीक है, या फिर ईरान आ गए। अबू मोहम्मद ईरान आया, पाकिस्तान नहीं गया, ये ईरान आया, ईरान से ये ऑपरेट कर रहा था। मैंने बताया कि भले ही ये कैप्टिविटी में था, लेकिन उसके बावजूद ये पाकिस्तान, सीरिया सब जगह जा सकता था। इसीलिए अब ईरान ने इसलिए भी इसको कस्टडी में रखा कि मान लो कभी अमेरिका जो है वो ईरान का साथ देने लगे, सैंक्शंस हटा दे, लेकिन बदले में ये बोले कि हमको आप मोहम्मद अल मासरी दे दो, तो ईरान बिल्कुल भी अपने कदम पीछे नहीं हटाएगा। एक समय पे इसने सोचा भी यही था, लेकिन फिर अमेरिका का ऐसा स्टांस हुआ ईरान को लेके कि इसने बोला कि नहीं, हम ये एक्सचेंज जो प्रोग्राम है वो नहीं करेंगे। बिन लादेन के जो बेटे हमजा और साद हैं ये भी ईरान में थे, लेकिन बाद में ईरानियन डिप्लोमेट के रिलीज के लिए एक्सचेंज किया गया था, जिनको पाकिस्तान में एज अ होस्टेज रखा गया था। ईरानियन डिप्लोमेट को पाकिस्तान में एज अ होस्टेज रख लिया गया कि आप इन दोनों को हमको सौंपो पाकिस्तान में। इन्होंने बोला कि आप इन दोनों को हमको सौंपो जो अब, अब ये लादेन के बच्चे हैं, वरना हम ईरानियन डिप्लोमेट को मार देंगे। तो फाइनली ये एक्सचेंज हुआ। तभी तो भारत बोलता है कि पाकिस्तान जो है वो आतंक की जमीन है। अब आप खुद देख लीजिए, ये सब रिपोर्ट्स में है, ये मैं नहीं कह रहा हूं। तो साद को 2009 में जो ड्रोन अटैक हुआ पाकिस्तान में, वहां पे मार दिया गया। और डोनाल्ड ट्रंप ने बोला 2019 में 19 सितंबर की हमजा को भी मार दिया गया है, लेकिन डेथ्स की डिटेल जो है वो सामने नहीं आई। अब अगर al-Qaeda की बात करें तो टॉप लीडर्स कौन है? मोहम्मद अल-मासरी, वही अबू मोहम्मद, और सैफ अल आदल। अब देखिए इसको तो मार दिया गया, तो जहां तक है अब अगला जो लीडर है वो सैफ अल आदल को ही बनाया जाएगा।
देखा गया है इसको कई बार, 2015 में भी इसको देखा गया था, लेकिन वही है कि इसका जो प्रॉपर एड्रेस होता है वो नहीं पता लगा पा रहे थे। अब इस तरीके का ऑपरेशन जो है ना, ये काफी कंडक्ट करवाया जाता है। सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन, ये जो इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन होती है, ये सीक्रेट प्रोग्राम्स या ऑपरेशंस कंडक्ट करते हैं ताकि इन आतंकियों को खत्म किया जा सके। 2018 में ट्वेंटियथ एनिवर्सरी थी जो एम्बेसी की बॉम्बिंग्स हुई, और अमेरिका का जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसने इस पे रिवॉर्ड भी बना बढ़ा दिया, 5 मिलियन से 10 मिलियन डॉलर कर दिया, क्योंकि दोनों ही ये अबू मोहम्मद और सैफ अल आदिल दोनों ही केन्या और तंजानिया की बॉम्बिंग्स में लिप्त पाए गए। देखिए वो तो जाहिर सी बात है, क्यों जाहिर सी बात है? इसलिए क्योंकि ये टॉप कंटेंडर्स है ना लीडरशिप के, ये दोनों जब से al-Qaeda बना है तब से साथ है, साथ क्या है, one of the founding members में से एक थे, तो इसीलिए और दोनों को ही जो अल जवाहिरी है, जो al-Qaeda का लीडर है, उनका लेफ्टिनेंट, दायां हाथ और बायां हाथ, left hand and right hand बनाया गया। साथ ही साथ सीरिया में जो फाइट हो रही थी उसमें भी काफी ज्यादा इनका इन्वॉल्वमेंट है। आपको बता दूं कि al-Qaeda की एक ऑफशूट ब्रांच है सीरिया में, नुसरा फ्रंट जिसको बोला जाता है। अब ऐसे नुसरा बोलती है कि हम al-Qaeda के साथ लड़ रहे हैं, al-Qaeda के साथ हैं, लेकिन al-Qaeda ने इसे पल्ला झाड़ लिया है। बट एनीवे वो एक अलग टॉपिक है। तो अब नेक्स्ट इन लाइन कौन है, क्योंकि अबू मोहम्मद को तो मार दिया गया है। अब अगर ये सही है कि अबू मोहम्मद वाकई मर गया है, जैसे कि रिपोर्ट्स आ रही है, तो अगले जहां तक है, अगला जो है वो जहां तक साद अल आदिल को ही बनाया जाएगा। यह भी as a colonel Egyptian army में कॉलोनल था। 1987 में इसको जेल हुई और फिर यह al-Qaeda के साथ काम करने लगा। तो ये लेक्चर था, I hope आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.